तो स्वागत है आपका अपने चैनल Officers Team पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक नए भर्ती के बारे में जो कि आईआईटी धनबाद की तरफ से है। दोस्तों इससे पहले भी जो है आईआईटी की वैकेंसी आ रही हैं, अभी इससे पहले ही जो आईआईटी रुड़की का भी आया था, तो इसमें भी देखिए जूनियर असिस्टेंट का जो है भर्ती आई है। और दोस्तों इसके लिए जो आखिरी तारीख रखी गई है वो इकतीस आठ दो हज़ार इक्कीस है। तो इस वीडियो में हम आपको इसकी जो है पूरी एग्जाम पैटर्न बताने जा रहे हैं, क्वालिफिकेशन, इसकी पूरी जानकारी जो भी आपको जानना जरूरी होगा वो सब हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये जो notification है ये आप 15 जुलाई को जारी किया गया है। यहाँ देखिए 15 जुलाई 2021 को ये जारी किया गया है। Indian Institute of Technology, Indian School of Mines Dhanbad की तरफ से है ये। तो ये देखिए इसमें जो वैकेंसियाँ हैं, तो इसकी अगर ज़्यादा जानकारी आपको चाहिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आप देख सकते हैं। हालांकि दोस्तों इस वीडियो में हम आपको इसकी पूरी जानकारी देंगे। तो देखिए जूनियर असिस्टेंट के कुल जो है वो तिहत्तर पदों पर भर्तियाँ हैं, जिसमें अनरिजर्व कैटेगरी के 25, एससी कैटेगरी के 11, एसटी के 6 पदों पर, ओबीसी के जो है 21 पदों पर और ईडब्ल्यूएस के 10 पदों पर। और इसके लिए जो आपका पे स्केल होगा दोस्तों वो लेवल थ्री का पे स्केल होगा। और जो है दिव्यांग आदमी के लिए जो है दिव्यांग पर्सन के लिए इसमें दो पोस्ट रिजर्व रखे गए हैं। आगे बात करते हैं इसके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, तो दोस्तों जो जूनियर असिस्टेंट पदों के लिए जो है तो इसकी मैक्सिमम एज जो है वो तीस साल है। इसमें आप ये देख लीजिए कि अगर आप ओबीसी कैटेगरी से होंगे तो आपको तीन साल का रिलैक्सेशन मिलता है जो कि भारत सरकार के नियमानुसार। और अगर आप एस सी एस टी से होंगे तो उसमें भी दो साल ज़्यादा, यानी पैंतीस साल तक एस सी एस टी से हैं तो आप अप्लाई कर पाएंगे, और अगर ओबीसी से हैं तो आप तैंतीस साल तक अप्लाई कर पाएंगे। और इसके लिए जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस चाहिए वो देखिए आप, आपको पचपन परसेंट नंबरों के साथ किसी भी स्ट्रीम से जो है बैचलर डिग्री होना चाहिए, यानी आप BA, BSc, BSc agriculture, engineering जो भी कुछ भी किए हुए हैं, बीकॉम कुछ भी किए हैं तो भी आप इसको भर भर पाएंगे। और आपको दोस्तों कंप्यूटर एप्लीकेशन का जो है आपको ज्ञान होना चाहिए, जो कि M S Word, Excel, PowerPoint का होना चाहिए। और आपके पास जो है अगर टाइपिंग स्पीड चालीस वर्ड का होना चाहिए, अगर और हिंदी में करते हैं तो आपको पैंतीस वर्ड पर मिनट का टाइपिंग स्पीड होना चाहिए। और दोस्तों इसमें जो है आगे लिखा हुआ है कि दिव्यांग पर्सन के लिए जो है टाइपिंग स्पीड जो है उसका कुछ कम होगा, वो देखना होगा। और आगे बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की, तो एप्लीकेशन फ़ी जो है वो देखिए आपको पाँच सौ रुपये रखा गया है, जो कि आपको ऑनलाइन ही पेमेंट करना है। दोस्तों यहाँ क्या है कि अगर आप इस जनरल कैटेगरी माने अनरिजर्व कैटेगरी और ओबीसी से हैं तो आपको पाँच सौ रुपये देने हैं, और अगर आप एससी हैं या एसटी हैं या एक्स सर्विसमैन हैं या दिव्यांग हैं या फीमेल कैंडिडेट है तो आपको जो है पैसा देना ही नहीं है, कोई फ़ी नहीं है आपके लिए। और जो जनरल से होंगे और ओबीसी से होंगे, जो मेल होंगे उनके लिए पाँच सौ रुपये फ़ी रखी गई है। और आगे बात करते हैं कि जो इसका आखिरी तारीख है, तो आखिरी तारीख जो इसका रखा गया है वो इकतीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस रखा गया है। दोस्तों यहाँ सभी का जो है एकदम डिटेल्ड जो आपको जानकारी चाहिए, मान लीजिए कि जो इसका लास्ट डेट है तो इसको किस तरह क्या करना है, अगर इसकी जानकारी चाहिए तो ये जो pdf है ये हमारे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, उस पर आप क्लिक करेंगे तो ये pdf जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपको ऑफिशियल साइट पर जाने की कोई ज़रूरी नहीं है और देखने की, आपको यहीं से इसका पूरी जानकारी जो है मिल जाएगी।
अब आगे बात करते हैं इसके जो एग्जाम पैटर्न है। दोस्तों इसके डिटेल्ड सिलेबस जो होगा, किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और इस तरह के जो सिलेबस वाला, वो एक अलग से वीडियो हम आपको प्रोवाइड कर देंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वो जल्दी मिल जाएगा आपको। और आगे बात करते हैं, देखिए यहाँ जो है सबसे पहले बात करते हैं इसका जो क्वालिफाइंग नेचर यानी जो एग्जाम का नेचर है। तो एग्जाम का नेचर देखिए, एग्जाम जो होगा आपका तीन पार्ट में होगा, यानी आप ये कह सकते हैं कि थ्री टायर्ड एग्जाम है ये। तो इसमें क्या है कि जो पहला आपका एग्जाम होगा वो सौ नंबर का होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन। और इसमें जो है कि जितने पदों पर भर्तियां हैं, यानी जो तिहत्तर पदों पर भर्तियां हैं, तो इसके दस गुना बच्चों को यहाँ सेलेक्ट किया जाएगा और इनको अगले राउंड के लिए बुलाया जाएगा। और दोस्तों इसका जो है कट ऑफ वगैरह बहुत इसमें नहीं है, ये जो है क्वालिफाइंग नेचर का है, यानी जो ऊपर से जितने भी नंबर का एग्जाम होगा ऊपर ऊपर से जो रैंक सात सौ तीस तक के बच्चे होंगे उनको सेकेंड राउंड के लिए बुलाया जाएगा। और इसके बाद बात करते हैं ट्रेड टेस्ट का। जो पार्ट टू होगा वो आपका जैसे टाइपिंग का टेस्ट होगा कंप्यूटर पर, तो ये इसमें होना है। और टाइपिंग का टेस्ट होने के बाद जो है आपका जो पार्ट थ्री होगा ये मेन एग्जाम है, जिसमें रिटन टेस्ट अस्सी नंबर का होगा और कंप्यूटर प्रोफेंसी का, इसमें ये जो है आपका टाइपिंग नहीं, इसमें जो है आपका एम एस वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट का टेस्ट किया जाएगा। तो कुल इस तरह मिला के ये जो है सौ नंबर का आपका एग्जाम होने वाला है पार्ट थ्री का। तो दोस्तों इसका जो है देखिए फाइन आपका जो सिलेक्शन होना है तो वो फाइनल मेरिट लिस्ट जो बनेगी वो आपको जो नंबर लाएंगे आप रिटन टेस्ट में और कंप्यूटर प्रोफेंसी टेस्ट में, इससे जो है आपका मेरिट बनना है। तो दोस्तों ये थी इस भर्ती से संबंधित पूरी जानकारी। अगर आपको इसमें किसी तरह का दिक्कत हो या हमने कोई जानकारी आपको बताने में मिस कर दिया हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, या आपको किसी तरह का दिक्कत हो तो आप डायरेक्ट टेलीग्राम पर हमको मैसेज भी कर सकते हैं, जो कि आपको हमारे टेलीग्राम के चैनल पर, जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। तो दोस्तों और इसका ऑफिशियल साइट भी अगर आप देखना चाहें तो ये यहाँ देखिए इसका लिंक है, official site W W dot I I T dot I S M dot A C dot in, यहाँ पर जाके आप देख सकते हैं। और दोस्तों इसका एक जो होगा सिलेबस का वीडियो हम आपको अलग से प्रोवाइड कर देंगे, जिसमें इसकी पूरी जानकारी हम आपको बताएंगे, किस टॉपिक से कहाँ से क्वेश्चंस आएंगे, किस तरह के होंगे, कितने कट ऑफ होंगे, ये सब जो है सैलरी वगैरह आपकी पूरी जो है उस वीडियो में हम आपको डिस्कस कर देंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको सारी अपडेट्स समय पर मिल सके। धन्यवाद।